तो चलिए नोट कर लिया मैंने एक्सरसाइज 4.1, ठीक है। आप पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन NCERT बुक में भी आपको मिल जाएगा, मैंने ऑलरेडी NCERT बुक से लिखा हुआ है। देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है कि चेक कीजिए, ये इनको चेक करना है। कितने पार्ट हैं, देखिए आपके एट पार्ट हैं, ठीक है, ये टोटल एट पार्ट है आपके, क्लियर है। तो चेक करना हमको वेदर कि क्या द फॉलोइंग Quadratic Equation की जो नीचे लिख रखे हैं ये क्या Quadratic Equation है कि नहीं है। तो Quadratic Equation कब होगा, एक तो वन वेरिएबल होना चाहिए और दूसरा जो डिग्री है, डिग्री तभी बोलेंगे जो हाईएस्ट पावर होती है वेरिएबल की, उसी को डिग्री बोलते हैं, ठीक है। कि जो डिग्री अगर टू आ गया तो समझो वो Quadratic Equation है, अदरवाइज नहीं है, ठीक है। आई बात समझ में, यानी कि जो अभी आपको बताया अगर जो इस स्टैंडर्ड फॉर्म की तरह होगा इस वाले, तभी हम उसको क्या बोलेंगे, उसको हम Quadratic Equation बोलेंगे, अदरवाइज नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। देखिए मैंने नोट किया हुआ ऑलरेडी ये बुक से आपका, ठीक है, मैंने पहले ही नोट कर लिया x प्लस वन का होल स्क्वायर इक्वल टू है टू एक्स माइनस थ्री। तो देखते हैं इसको solve करना आपको क्या करना है, solve. यहाँ पे लगाओगे आप प्रॉपर फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला लगेगा यहाँ पे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। देखिए ये फॉर्मूला लगेगा इसमें, ठीक है, आपको फॉर्मूला याद होने चाहिए, आपने पहले भी लिखे होंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो क्या होता है, A square plus two A B बीच में होता है एंड प्लस बी स्क्वायर। आप चाहें तो ऐसा भी पढ़ सकते हैं, ए स्क्वायर फिर बी स्क्वायर और फिर टू ए बी, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे आगे पीछे लिखने पे, इसलिए आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। अगर आपने A square plus B square plus two A पढ़ा है तो वो भी आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे खोलिए, ए की जगह कौन है, एक्स, और बी की जगह वन है, ठीक है। तो यहाँ पे कीजिए एक्स स्क्वायर यानी कि A square plus two A B, two A, A की जगह कौन है, एक्स, और बी की जगह वन है, ठीक है, प्लस बी का स्क्वायर, बी मतलब वन का स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ टू के अंदर मल्टीप्लाई कर दो, two x and minus plus minus minus two three जा सिक्स। आ रही बात समझ में। देखिए अब इसको solve करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस टू वन जा टू एक्स, ये टू वन जा टू एंड एक्स वहीं पर रहेगा, ठीक है। वन का स्क्वायर कितना होता है, वन होता है, इसको इधर ले आओ, माइनस का टू एक्स और सिक्स इधर आएगा, किसका हो जाएगा प्लस, इक्वल टू क्या करना है, जीरो करना है। पता ना क्यों करना है जीरो, क्योंकि इधर हमें स्टैंडर्ड फॉर्म जो अभी आपको बताई, देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म उसमें इक्वल में क्या है, जीरो करना है, बाकी सब इधर आ जाना चाहिए, ठीक है। तो देखिए आपने जीरो के इक्वल कर दिया, तो यहाँ पे ये प्लस का टू एक्स और माइनस का टू एक्स क्या हो गया, कैंसिल हो गया, ठीक है। तो इसे हटा दीजिए, कट कर सकते हैं आप। तो लिख दिया x square plus one plus six कितना हो गया, सेवन हो गया, इक्वल टू जीरो। देखिए ये चीज़ क्या हो गई, कैंसिल हो गई, समझ में आ रही, ये चीज़ें आपने क्या कर दी, कैंसिल कर दिया, आप ऐसे कट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एक्स स्क्वायर प्लस सेवन, अब बताइए क्या ये Quadratic Equation है? Yes, this is a quadratic equation. क्यों, कारण क्या है, ठीक है, कारण ये है, ठीक है, आप लिख सकते हैं कि it is It is of the form, ये किस फॉर्म में है, of the form a x square plus b x plus c equal to zero, ठीक है, इस फॉर्म में है। और इसमें जो ए है वेयर, ठीक है, a not equal to, a क्या नहीं है, जीरो नहीं है, मतलब जो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट होता है उसे हम ए बोलते हैं, ठीक है, ये जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये जीरो हो गया तो क्वाड्रेटिक का कोई वजूद ही नहीं रहेगा, ठीक है, कोई मतलब ही नहीं है। तो it is the form of इस, इस फॉर्म में है। आप बोलोगे सर आप इस फॉर्म में कैसे, देखिए एक्स स्क्वायर दिख रहा है आपको, कांस्टेंट टर्म दिख रहा है, ये नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी क्वाड्रेटिक ही कहलाएगी। अगर ये नहीं है, एक्स स्क्वायर नहीं है, अगर यही अड़ गया, इसलिए लिख रहा है a not equal to zero, अगर यही अड़ गया तो क्वाड्रेटिक का कोई मतलब ही नहीं है, तब तो लीनियर बन गई आपकी, ठीक है, क्वाड्रेटिक में तो ये चाहिए चाहिए भाई एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या है, Quadratic Equation है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं hence, hence this is, this is a quadratic equation, या ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो गिवन इक्वेशन है वो Quadratic Equation है, ठीक है, कि the given equation is a quadratic equation. Done है बात। तो हमने ये कौन सा पार्ट किया, फर्स्ट पार्ट कर लिया, ठीक है। सेकंड पार्ट मैं नोट कर लेता हूँ, ठीक है, सेकंड पार्ट NCERT बुक से नोट कर रहा हूँ मैं। X square minus two x equal to है माइनस टू और फिर ब्रैकेट में है थ्री माइनस एक्स, ठीक है, आपके पास ये है। आप ध्यान से देखिए क्वेश्चन को, मैंने NCERT बुक से लिख लिया, आप देख सकते हैं ये वाला क्वेश्चन मैंने नोट कर लिया सेकंड पार्ट, ठीक है। तो इसको बस solve करना है बढ़िया करके। देखिए इसको तो छेड़ना नहीं है, ये तो सही है, x square minus two x, यहाँ माइनस टू के अंदर मल्टीप्लाई, तो टू थ्री जा सिक्स, माइनस सिक्स आएगा, माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस का टू एक्स, ठीक है। तो इनको इधर ले आओ, जैसा ही बोला x square minus two x, six इधर आया किसका होगा, प्लस का टू एक्स इधर आया किसका हो जाएगा, माइनस का। तो एक्स स्क्वायर ये है, टू एक्स और टू एक्स दोनों नेगेटिव है, तो क्या हो जाएगा, माइनस का four x plus six equal to zero. बताइए क्वाड्रेटिक है कि नहीं है, तो है। हम लिख सकते हैं कि it is, it is of the form, कि ये किस फॉर्म में है, ये है तुम्हारा a x square plus b x plus c equal to zero. A का वैल्यू वन आ रहा, बी का वैल्यू माइनस फोर आ रहा, सी का वैल्यू सिक्स आ रहा, इस फॉर्म में है। तो हम लिख सकते हैं देयरफॉर या हेंस, ठीक है, द गिवन इक्वेशन, कि जो गिवन है हमें द गिवन, गिवन इक्वेशन या दिस इज जो भी है, ठीक है, इक्वेशन इज अ क्वाड्रेटिक, ठीक है, इज अ Quadratic Equation. कैसा है, Quadratic Equation है, आप इनको लिख लीजिए, ठीक है, बार बार लिखना पड़ रहा है, ठीक है। तो आप देखिए थर्ड पार्ट, आप नेक्स्ट है थर्ड पार्ट करते हैं इसका, हरी बात समझ, ठीक है, कि इसको कैसे हम कर रहे हैं, ठीक है। तो थर्ड पार्ट देखते हैं, थर्ड पार्ट नोट कर लेता हूँ मैं NCERT बुक से। X minus two x plus one equal to आपका एक्स माइनस वन और एक्स प्लस थ्री। तो आप बस इंटू कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इंटू ऐसे कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक्स के इंटू एक्स से करेंगे तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर, एक्स के इंटू वन से करेंगे तो क्या आएगा, वन एक्स, यानी कि सिंपल एक्स लिख देंगे।
एक्स की इंटू इसके साथ भी हो गई और इसके साथ भी। अब माइनस टू की इंटू करनी है तो माइनस टू की इंटू एक्स के साथ तो माइनस का टू एक्स, माइनस की इंटू वन के साथ तो माइनस प्लस माइनस होगा, टू वन जा टू। समझ में आ रही बात है। ऐसी इधर भी कीजिए, एक्स की इंटू दोनों के साथ, x into x, x square, x into three, three x, ठीक है, हो गए। अब माइनस की कीजिए, माइनस वन की minus one into x minus x minus plus minus three one जा थ्री, ठीक है, सिंपल एक कैलकुलेशन हो रही है। आगे कीजिए एक्स स्क्वायर, ठीक है, आप चाहें तो इनको माइनस कर सकते हैं, लेकिन चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाद में कर लेंगे। माइनस टू इसको इधर लिया है मैं, ठीक है, माइनस, देखिए अपने अपनी कैलकुलेशन होती है, कौन पहले कैसे करता है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, अपनी कैलकुलेशन पे जो है भरोसा रखा करो, ठीक है। तो देखिए एक्स स्क्वायर इधर है, माइनस का ये, माइनस का ये, प्लस का और ये प्लस का, मतलब सारे साइन चेंज हो गए। अब देखिए कुछ चीज़ें अगर कट रही हैं तो काट दो। देखिए एक्स स्क्वायर वाला कट गया, ये वाला कट रहा है, ये भी कटेगा, ठीक है। आगे देखिए एक्स और एक्स कितना हो गया, टू एक्स, ठीक है, एक्स और एक्स प्लस का टू एक्स हो गया और माइनस का टू एक्स भी है। देखिए आप इनको देखिए, एक्स और एक्स हो गया टू एक्स, ये हो गया प्लस का, और ये हो गया माइनस का टू एक्स और ये हो गया माइनस का थ्री एक्स। आप देखिए माइनस टू और प्लस थ्री कितना हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। फिर टू एक्स से टू एक्स भी क्या हो जाएगा, कैंसिल। जैसे एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर आपका क्या हो गया था, कैंसिल हो गया था, ठीक है। तो क्या बचा, minus three x plus one equal to क्या बचा आपका, जीरो बचा। Minus three x plus one equal to zero. आप बताइए कि क्या ये इस फॉर्म में है, ठीक है। तो हम बोलेंगे कि क्या it is, it is not of the form, किस फॉर्म में नहीं है, of the form a x square plus b x plus c equal to zero. क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें ए वाला जीरो हो गया भाई, मतलब एक्स स्क्वायर तो दिख ही नहीं रहा इसमें, एक्स स्क्वायर दिख ही नहीं रहा है, ठीक है। आप चाहें तो इसको बना के लिख सकते हैं कि सर मुझे तो देखना है एक्स स्क्वायर, तो देखिए ऐसा लिख सकते हैं जीरो एक्स स्क्वायर लिख दो उसको, क्योंकि जीरो एक्स स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, जीरो ही हुआ, यानी कि वो चीज़ है ही नहीं। बाकी आप पीछे लिख दो minus three x plus one, बात एक ही है, ए जीरो हो गया देखिए इसमें, जबकि ए जीरो नहीं होना चाहिए, तो ये इस फॉर्म में नहीं है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं this is not a quadratic equation, हम बोल सकते हैं दिस इज, दिस इज, ठीक है, नॉट अ Quadratic Equation, ये Quadratic Equation नहीं है। पता चला ना क्यों नहीं है, ठीक है, इक्वेशन डन है बात यहाँ तक, Quadratic Equation नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया थर्ड पार्ट इसका। कौन सा पार्ट किया देखिए आपने, थर्ड पार्ट। बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, सिंपल सिंपल तरीके से हम लोग कर रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं हम फोर्थ पार्ट की ओर। देखिए फोर्थ पार्ट आपका ये है, ठीक है, आप क्वेश्चन उतार लें बढ़िया करके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो फोर्थ पार्ट हम लिख लेते हैं यहाँ पे।
फोर्थ पार्ट, ठीक है, इसी का। तो x माइनस थ्री फिर ब्रैकेट में आपका two x plus one equal to है x and x plus five, ठीक है। तो ये हमने नोट कर लिया इसका फोर्थ पार्ट। अब देखिए solve करते हैं इसको बढ़िया करके, एक एक करके इनकी इंटू करते हैं। X की इंटू यहाँ होगी तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, two x into x x square, पता नहीं क्यों हो रहा है एक्स स्क्वायर, इसकी पावर वन इसकी पावर वन, बेस सेम होने पे पावर ऐड हो जाती है, ठीक है। एक्स इंटू वन से करेंगे तो एक्स वन जा एक्स ही होगा, ये आप थ्री की इंटू करो थ्री टू जा सिक्स, माइनस का आएगा, पता ना क्यों, क्योंकि माइनस प्लस माइनस होता है, ठीक है। थ्री टू जा six x and minus plus minus three one जा थ्री, ठीक है। ऐसी एक्स के अंदर मल्टीप्लाई करो, x into x x square plus five into x five x, ठीक है। एक्स फाइव लिखो या फाइव एक्स लिखो, बात एक ही है। अब क्या करेंगे, टू एक्स स्क्वायर प्लस इसको आप एक्स माइनस सिक्स कर सकते हैं आप लोग, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप कर सकते हैं, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, मैंने अभी फिलहाल नहीं किया, ठीक है। माइनस थ्री इसको तो लिया है माइनस का, इसको तो लिया है माइनस का, इक्वल टू कितना बचा जीरो। अब टू एक्स स्क्वायर प्लस का ये माइनस का है, तो एक एक ही बार है ना, तो टू में से वन गया, केवल एक्स स्क्वायर बचा, ठीक है। आप देखिए आगे ये x है प्लस का क्या है x है, और माइनस का कितना हो गया सिक्स और फाइव, तो माइनस का इलेवन एक्स हो गया एंड माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो। आप और solve करेंगे तो x और माइनस इलेवन कितना हो गया आपका, माइनस का टेन एक्स हो गया, ठीक है, and minus three equal to zero. आप देखिए ये साफ साफ मुझे क्या दिख रही है, एक Quadratic Equation ये मुझे नजर आ रही है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं it is of the form, ये किस फॉर्म में है, a x square plus b x plus c equal to zero, ठीक है। So this is so this is a quadratic equation, कि जो गिवन इक्वेशन है वो Quadratic Equation है, ठीक है। आप ऐसा लिख सकते हैं देयरफॉर या हेंस करके। डन है बात, फोर्थ पार्ट भी हो गया। चलिए फिफ्थ पार्ट में नोट कर लेता हूँ, टू एक्स माइनस वन, फिर आपके पास एक्स माइनस थ्री, फिर आपके पास एक्स प्लस फाइव, फिर आपके पास है एक्स माइनस वन, ठीक है। ये आपके पास फिफ्थ पार्ट है, two x minus one, x minus three, x plus five और एक्स माइनस वन। देखिए कर मेरे साथ कीजिए और आप ज़रूर जो है कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठे ताकि आप भी करते रहें और आपको और भी क्लियर होता रहे, ठीक है। तो देखिए टू की टू एक्स की टू एक्स करेंगे तो क्या आएगा, टू एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है। टू की इंटू थ्री से तो माइनस आएगा क्योंकि ये प्लस है माइनस है, plus minus minus, and two three जा सिक्स एक्स, ठीक है। अब माइनस वन की इंटू करेंगे तो माइनस का एक्स आ गया, ठीक है। माइनस माइनस क्या करेंगे, प्लस थ्री वन जा थ्री इक्वल टू एक्स की इंटू अंदर करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, एक्स की इंटू माइनस से करेंगे तो एक्स हो जाएगा, प्लस का फाइव एक्स हो जाएगा एंड प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस का फाइव हो जाएगा। क्लियर है, इंटू कर लोगे आप ऐसे, x into x x square, x into one x, five x and five one जा फाइव।
ठीक है, जैसे कि मैंने कहा आप चाहें तो इनको भी कर सकते हैं, पहली कर दो, कोई दिक्कत नहीं, आप जैसा समझे, ठीक है। तो minus six x minus x plus three, ठीक है, माइनस का इधर लिया है, इसको इधर लिया है क्या कर दिया, प्लस का, इसको इधर लिया है माइनस का कर दिया, प्लस फाइव कर दिया, ठीक है। सारे साइन क्या हो गए, चेंज कर दिया। उधर कितना बचा, कुछ नहीं, मतलब जीरो, ठीक है। तो आप पहले ही इनको भी कर सकते हैं कैलकुलेट कि सिक्स एक्स और एक्स कितना हो जाता है, सेवन एक्स हो जाता है, ठीक है। तो मैंने नहीं किया, मैंने देखा कि आराम से कट जाएगा, कैलकुलेशन थोड़ा आसान करने के लिए अपनी अपनी कैलकुलेशन होती है, ठीक है। तो टू एक्स स्क्वायर में से आप एक्स स्क्वायर क्या कर लो, माइनस कर लो, ठीक है। तो आपका सिंपली क्या बचा, एक्स स्क्वायर बचा भाई, ठीक है। ये माइनस का सिक्स और माइनस का फाइव एक्स कितना हो गया, माइनस का इलेवन एक्स, और थ्री प्लस फाइव कितना हो गया, एट हो गया आपका, कितना हो गया, एट। तो इक्वेशन आ गया आपकी x square minus eleven x plus eight equal to zero. तो ये क्या है, Quadratic Equation है। आप वैसे लिख लें ऊपर से, ठीक है, कि this is this is a quadratic equation. आप पूरा लैंग्वेज लिखे जैसे मैंने ऊपर तीन चार क्वेश्चनों में लिखा हुआ है, ठीक है। आप पूरा इस तरह से लिख सकते हैं, क्योंकि मुझे दिख गया एक्स स्क्वायर है, ठीक है, यानी कि इसका कोएफिशिएंट कितना है, वन है, ए का वैल्यू इस समय वन है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पार्ट चलते हैं, सिक्स पार्ट की ओर। X square plus three x plus one equal to आपका एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। डन है बात। तो देखिए इसको solve कीजिए, x square plus three x plus one equal to इसको ए माइनस बी का होल स्क्वायर खोल दो, क्या खोल दो, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। आप आपको फॉर्मूला अच्छी तरह से याद होना चाहिए, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का ये होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला ए स्क्वायर बीच में होता है टू ए बी माइनस और प्लस क्या होता है बी का स्क्वायर, बी मतलब वन, यहाँ पे वन चल रहा है, ठीक है, सॉरी टू चल रहा है। तो फिलहाल तो अभी हम फॉर्मूला लिख रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, फॉर्मूला, ठीक है। आइडेंटिटी जिसे आप बोलते हो या आपने पढ़ी होंगी, बहुत सारी आइडेंटिटी होती हैं। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, इस तरह की होती हैं कुछ आइडेंटिटी, ये देखिए इनको आप नोट कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके, ठीक है। बढ़िया करके सारी आइडेंटिटी मैंने लिखी हुई है हर तरह की जो आपको काम आएगी, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करके आप इसको बढ़िया से अगर उतार लें तो काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। चलिए तो ये यही फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए पहले। देखिए अभी जैसे प्लस वाला बताया ना मैंने, देखिए शुरू में ए प्लस बी का होल स्क्वायर वही होता है, बस प्लस की जगह क्या हो जाता है माइनस। और यहाँ भी आप वही काम कर सकते हैं कि टू ए बी को आप पीछे भी शिफ्ट कर सकते हैं, माइनस का जो टू ए बी है उसको पीछे भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए ए की जगह कौन है, एक्स है, तो एक्स स्क्वायर होगा, फिर माइनस का क्या होगा two a and b, a की जगह एक्स और बी की जगह two and plus b square मतलब टू का स्क्वायर, ठीक है बात। चलिए आगे solve कीजिए, x square plus three x plus one, x square को तो लिया है माइनस कर दिया, ठीक है। टू टू जा कितना हो गया फोर एक्स, माइनस का इधर आया किसका हो जाएगा प्लस का हो जाएगा, सीधा कर दिया। ये टू का स्क्वायर कितना हुआ फोर। देखिए आप ऐसा कर सकते हैं इसको solve कि टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर, फोर इधर आएगा किसका हो जाएगा माइनस का हो जाएगा, ठीक है।
मैंने सीधा एक लाइन थोड़ा कट कर दी। भाई पहले आप इसको क्या लें, टू टू जा फोर एक्स एंड टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। फोर को मैं इधर ले आया, ठीक है। आई बात समझ में क्या बोल रहा हूँ मैं। चलिए तो यहाँ एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर क्या हो गया, कैंसिल, थ्री एक्स और फाइव एक्स फोर एक्स कितना हो गया आपका, सेवन एक्स, वन और माइनस फोर कितना हो गया, माइनस थ्री। आप खुद देखिए ये Quadratic Equation है क्या, तो मुझे तो साफ साफ दिख रहा है कि ये Quadratic Equation नहीं है, क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर तो है ही नहीं, मतलब ए वाला जीरो हो गया, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि ये क्या नहीं है, it is, it is not of the form, ठीक है। ये किस फॉर्म में नहीं है, A x square plus B x plus C के फॉर्म में नहीं है। क्यों? क्योंकि ए जीरो है इसमें, क्या जीरो, ए जीरो है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं hence, hence this is not a Quadratic Equation, कि ये Quadratic Equation नहीं है, ठीक है। आप ऐसा पूरा डिटेल में लिखें तो काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए तो ये भी हो आपका हो गया। कौन सा पार्ट किया आपने, सिक्स पार्ट करा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं इसके सेवन पार्ट की ओर। चलिए तो नोट कर लिया हमने इसका सेवन्थ पार्ट, ठीक है। एक्स प्लस टू का होल क्यूब इक्वल टू है टू एक्स एंड ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो देखिए यहाँ पे एक्स प्लस टू का होल क्यूब है, यानी कि यहाँ पे लगेगा कौन सा फॉर्मूला, जो भी मैंने आपको फॉर्मूले बताए थे उनमें से ये फॉर्मूला भी था, ठीक है। आई होप आपने वो फॉर्मूले नोट कर लिए होंगे जरूर, ठीक है। तो फॉर्मूला है x plus sorry A plus B का होल क्यूब, ठीक है, ए प्लस बी का होल क्यूब वाला फॉर्मूला, या आप एक्स वाई भी ले लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आप ए बी में लो फॉर्मूला या एक्स वाई में ले लो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। फॉर्मूला है देखिए A cube plus B cube, क्या होता है, A cube plus B cube, ठीक है। प्लस होता है थ्री ए बी और ब्रैकेट में लिखते हैं ए प्लस बी, क्या लिखते हैं ब्रैकेट में ए प्लस बी। तो ये होता है ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला, क्या A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी। आप चाहें तो इसकी अंदर मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, मतलब आप ऐसे करके भी लिख सकते हैं A cube, A cube plus B cube, आप इसकी इंटू कर दे अंदर तो थ्री ए स्क्वायर बी हो जाएगा एंड प्लस क्या हो जाएगा थ्री ए बी स्क्वायर, ऐसा भी हो जाता है, ठीक है। आप चाहें तो बी क्यूब को पीछे भी लिख सकते हैं, मतलब थ्री ए बी वाला पोर्शन बीच में और बी क्यूब वाला पोर्शन पीछे, ठीक है। तो याद करने का जैसा आपको जतन आता है बढ़िया करके आप वैसे करके याद कर लें। क्लियर है कैसे बोल रहा हूँ मैं। तो देखिए ए की जगह कौन है यहाँ पे, एक्स है, बी की जगह टू है, ठीक है। आप एक्स वाई में भी लिख सकते हैं फॉर्मूला, ए की जगह एक्स और बी की जगह Y, X cube Y cube three X Y and X plus Y. Clear है। मैं बोल रहा हूँ ये वाला पोर्शन बीच में भी रखा जा सकता है, बी क्यूब को पीछे भी किया जा सकता है, ठीक है, और इंटू करके ऐसे भी किया जा सकता है इसको, ठीक है। चलिए ए की जगह एक्स और बी की जगह टू, तो फॉर्मूला लगाइए ए क्यूब, एक ए मतलब एक्स का क्यूब, तो एक्स का क्यूब प्लस बी मतलब टू का cube plus three A B, three ए बी, ए की जगह एक्स और बी की जगह टू है, ठीक है, और ब्रैकेट में ए प्लस बी यानी कि वही चीज़ आएगी, ठीक है, इक्वल टू यहाँ इंटू कर सकते हैं आप अंदर टू एक्स की इंटू एक्स स्क्वायर से करेंगे टू टू एक्स क्यूब हो जाएगा, two power one power three plus minus minus two x one जा टू एक्स हो गया, ठीक है। आई बात समझ में क्या क्या हम बोल रहे हैं। देखिए आगे एक्स क्यूब यही है हमारे पास, एक्स क्यूब टू का क्यूब कितना आपका एट है, प्लस थ्री टू जा सिक्स एक्स है, कितना है सिक्स एक्स है, x plus two equal to आप देखें तो ये हो जाएगा टू एक्स क्यूब माइनस का टू एक्स, क्लियर है। और भी इसको solve करें आप, इनको बल्कि इधर ले आए, ठीक है। देखिए एक्स क्यूब प्लस एट, यहाँ तो सिक्स एक्स के अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स का स्क्वायर प्लस सिक्स टू जा ट्वेल्व एक्स, क्लियर है। इसको उधर ले आओ, माइनस कर दो, टू एक्स क्यूब माइनस और टू एक्स आया तो किसका हो जाएगा प्लस का हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक्स क्यूब प्लस का और ये माइनस का है तो सब्ट्रैक्ट होगा। देखिए एक्स क्यूब वाला एक्स क्यूब के साथ ही रिलेटिव होगा, आपको पता है लाइक टर्म ही ऐड होते हैं और सब्ट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। तो एक्स क्यूब वाला एक्स क्यूब के साथ ही बनेगा, ऐसे नहीं कि आपने उसको एक्स स्क्वायर के साथ ऐड कर दिया, नहीं, गलत हो जाएगा। स्क्वायर वाला स्क्वायर के साथ, एक्स वाला एक्स के साथ जुड़ेगा, ना कि एक्स वाला आप इसके साथ जोड़ दें, गलत हो जाएगा। तो x cube minus two x cube कितना बचा, माइनस का एक्स क्यूब, माइनस पता ना क्यों आया, क्योंकि ये बड़ा साइन है, ठीक है। एक्स स्क्वायर वाला देखिए हम डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते हैं, आपको पता है, ठीक है। पहले बड़ी पावर को ही मैं solve करूंगा, फिर इससे बड़ छोटी पावर कौन है, टू वाली, तो सिक्स एक्स स्क्वायर और ये है कोई नहीं है स्क्वायर वाला, तो केवल सिक्स एक्स स्क्वायर है लिख दिया मैंने। अब स्क्वायर के बाद कौन सा आएगा, इससे एक डाउन यानी कि एक्स वाला, तो ट्वेल्व एक्स और टू एक्स कितना हो गया आपका, फोर्टीन एक्स हो गया, क्योंकि दोनों प्लस है ऐड हो जाएगा। लास्ट कांस्टेंट है एट, इसके अलावा कोई भी कांस्टेंट नज़र नहीं आ रहा, तो एट आपने लिख दिया। अब देखिए क्या ये Quadratic Equation है, तो हमें साफ साफ नज़र आ रहा है कि ये Quadratic Equation नहीं है, ठीक है। It is it is not of the form, ये किस फॉर्म में नहीं है, ठीक है। A x square plus b x plus c equal to zero, इस फॉर्मेट में नहीं है। कैसे सर, क्योंकि ये तो क्वाड्रेटिक है ना, जबकि ये क्या दिख रही है मुझे, क्यूबिक दिख रही है, यानी कि जो इसमें x की यानी कि जो वेरिएबल की डिग्री है वो थ्री है, जो इसकी डिग्री है इस इक्वेशन की वो थ्री है, तो ये क्यूबिक चली गई ना कि क्वाड्रेटिक, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं दिस इज हैंस या सो जो भी आप लिखना चाहते हैं, hence this is not a quadratic equation, कि ये Quadratic Equation नहीं है, ठीक है। तो हम पता ना कैसे कर रहे हैं इनको पता, हम कहने का मतलब इनको हमने solve करना है तब जाके हम, क्योंकि हम ऐसे देख के नहीं बता सकते हैं कि ये क्वाड्रेटिक है कि नहीं है, ठीक है। तो इसको थोड़ा solve करना पड़ेगा तब जाके हम बता पा रहे हैं, जब पूरा एक प्रॉपर एक एक इक्वेशन आ जा रही है, ठीक है, उसी से हम बोल सकते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिख लेता हूँ मैं, लास्ट पार्ट है इसका, एट्थ पार्ट, ठीक। तो एट्थ पार्ट है NCERT बुक से, X cube minus four x square minus x plus one और इधर आपका एक्स माइनस टू का होल क्यूब। तो देखिए जैसे मैंने ए प्लस बी का होल क्यूब बताया वैसे इधर क्या लगेगा, ए माइनस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला लगेगा। कौन सा लगेगा, ए माइनस बी का। देखिए ये वाला फॉर्मूला हम लगा देंगे, ए माइनस बी का होल क्यूब वाला फॉर्मूला। क्या लगता है, a cube a, a cube minus b cube minus three a b and bracket में ए माइनस बी, ठीक है। तो ये हमने फॉर्मूला इस पर लगा दिया, समझ में आ रही बात आपको, ये हमने फॉर्मूला इसमें लगा दिया है ए माइनस बी का whole cube, a cube minus b cube minus three a b bracket में ए माइनस बी। आप समझे बढ़िया करके ये फॉर्मूला लिख दिया, ठीक है। बस वही है याद करने का तरीका, यहाँ सब जगह प्लस है, यहाँ सब जगह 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 क्या आ गया, माइनस आ गया। आप चाहें तो इसकी इंटू भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा याद करने के पर्पज से ये बढ़िया रहता है, ठीक है, तुरंत याद हो जाता है। तो इधर तो कुछ डिस्टर्ब ही नहीं करना, इधर तो बिल्कुल जैसा है वैसा रहने देना, इसको तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं, इधर तो बिल्कुल सही है, ठीक है, इसको जैसा है वैसा उतार दो। इधर लिख दो ए, ए की जगह कौन है, एक्स, तो एक्स क्यूब, बी की जगह कौन है, वन, सॉरी टू है, टू का cube minus three a, a मतलब एक्स एंड बी मतलब टू, इधर ए माइनस बी यानी कि एक्स माइनस टू, क्लियर है। इधर जैसा है वैसा चलते रहने दो, ठीक है, इधर कोई प्रॉब्लम अभी नहीं है, ठीक है। X plus one equal to x cube, two का क्यूब कितना होता है, एट होता है भाई, टू का क्यूब एट आपने लिख दिया, ठीक है। इधर थ्री टू जा सिक्स एक्स, माइनस का ध्यान रखना, अंदर एक्स माइनस टू, डन है बात यहाँ तक। आप देखें आगे x cube minus four x square minus x plus one, इसको इधर ला सकते हैं, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, एक और लाइन कर लेते हैं, इसको अंदर मल्टीप्लाई करके सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, x into x x square minus minus plus six two जा ट्वेल्व एक्स, क्लियर है। अब ले आओ, कोई बात नहीं, अब पूरा कंप्लीट हो गया, अब कुछ बचा नहीं है उधर, ठीक है। तो अब आप इधर ले जा सकते हैं, ये इधर आएगा किसका हो जाएगा, माइनस का, ये इधर आएगा प्लस का हो जाएगा, ठीक है। ये भी इधर आएगा किसका हो जाएगा, प्लस का, ये इधर आएगा किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, ठीक है। यानी कि सबके साइन हमने क्या कर दिए, चेंज कर दिए। अब देखिए आप एक्स क्यूब वाला एक्स क्यूब से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, क्लियर हो रही बातें। आप कुछ और भी देखिए, कटेगा तो नहीं कटेगा, तो सिक्स एक्स स्क्वायर में से फोर एक्स स्क्वायर गया, कितना बचा आपका, टू एक्स स्क्वायर, ठीक है भाई। ये प्लस का और ये माइनस का, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर के साथ रिलेशन बनेगा, ये माइनस का एक्स और माइनस का ट्वेल्व एक्स कितना हो गया, माइनस का थर्टीन एक्स, धन्यवाद। एट और प्लस वन कितना हो गया, नाइन हो गया, ठीक है, इक्वल टू जीरो। तो ये आपकी फाइनल इक्वेशन आ गई। अब इस इक्वेशन को देख के आप खुद बताइए कि ये Quadratic Equation है कि नहीं है, साफ साफ दिख रहा है, ठीक है, कि it is it is of the form, ये किस फॉर्म में है, a x square plus b x plus c equal to zero की फॉर्म में है। ए का वैल्यू कितना है, टू है, देखिए बी का माइनस थर्टीन, माइनस भी लेना है, सी का नाइन है, क्लियर है। तो ए वाला जीरो नहीं हुआ, यानी कि एक्स स्क्वायर मुझे दिख रहा है, तो ये क्या हो गया, हैंस हम बोल सकते हैं hence दिस इज़, या जो गिवन इक्वेशन है, ठीक है, this is a Quadratic Equation, कि जो दिया गया इक्वेशन है वो Quadratic Equation है, ऐसा भी आप लिख सकते हैं कि the given equation is a Quadratic Equation, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये एट के एट पार्ट क्वेश्चन नंबर वन के solve कर लिए, ठीक है। आप इसको दोबारा से कीजिए, बढ़िया करके पूरा वीडियो को आप दोबारा देखें, जहाँ पे कोई डाउट होता है वीडियो को पॉज कीजिए, खुद करने की कोशिश कीजिए, आपको ज़रूर आएगा, ठीक है। Thank you so much for watching this video.